नमस्कार, मैं आज जा रही हूँ बनाने कस्टर्ड। तो चलिए अब शुरू करते हैं।
कस्टर्ड बनाने के लिए हमने लिया है 1 लीटर फुल क्रीम दूध, 50 ग्राम Custard powder, 200 ग्राम दूध, 1 कटोरी फेंटा हुआ Cream, 100 ग्राम चीनी, 2 सेब, 1 आम, 1 अनार और अंगूर। सबसे पहले दूध को उबालेंगे। दूध उबल चुका है। गैस को लो फ्लेम पर कर देंगे। दूध में Custard powder को घोलेंगे। याद रखें, इसमें गांठ नहीं होना चाहिए, अच्छे से मिल जाना चाहिए। अब ये Custard powder अच्छी तरह से मिल चुका है। अब इसको दूध में डालेंगे और धीरे धीरे डालेंगे और अच्छे से इसको दूध को फेंटेंगे। इसको लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसके तली में ये लगे ना, और 2-3 मिनट तक इसको पकाएंगे। आप चाहे तो इसमें Cream डालें और अगर नहीं चाहे तो आप बिना Cream के भी कस्टर्ड बना सकती हैं। 2 मिनट हो चुका है। अब इसमें चीनी डाल के फिर इसको पकाएंगे। इसको हमने 2 मिनट के लिए और पका लिया है। अब इसको गैस बंद कर देंगे और नीचे उतार कर इसको ठंडा करेंगे। इसको नीचे उतार के, गैस से नीचे उतार कर ठंडा करेंगे। ये कस्टर्ड पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब इसमें Cream मिलाएंगे।
इसमें सारे फ्रूट्स मिला देंगे। अभी मेरा कस्टर्ड तैयार हो गया है। इसको बाउल में डाल के 5-6 घंटे के लिए फ्रिज में डाल देंगे। फ्रूट कस्टर्ड तैयार है। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मुझे लाइक करें और मेरे वीडियो को।
अब ये कस्टर्ड तैयार है। मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।